नमस्का जेहिन मैं दिल्ली से अलका लामबा और मैं लोकमत निउस.in दौरा शुरू किये गए इस्त्री मानुष केंपेंड का स्वागत करती हूँ बहुत अच्छी सोच है इस केंपेंड के पीछे बिकोज महिलाएं एक बात कहना चाहूंगी देखने में कोमल जरूर है पर उनकी कोमलता के पीछे उनकी कमजोरी है ऐसा मानना वालों की बहुत बड़ी एक मैं मुझे लगता है भूल करते हैं क्योंकि महिलाएं कोमल जरूर है कमजोर नहीं और दूसरी बत मैं कहना चाहूंगी इस रिष्टी जो है एक शक्स आप यह देखने हैं विश्व में इस्तरी के गर्ब से पैदा हुआ है और जब वो गर्ब से पैदा हो चाता है वो पुश उसी महिला के अस्तित्व को चुनोती देने लगता है आज की हकीकत है कि एक महिला जब अच्छा पैदा करती है तो हर दिन हर प्रती दिन मैं बता रही हूं हमारे देश में आठ सो महिलाएं जो हैं वो मोत के कागार पर होती है मोत से जीत कर वो इस पुश को सा जो हो जनम देती है मैं आज सब तरी से कहूंगे उस इस्तरी का सम्मान करिए उस इस्तरी का जो अधिकार हक है उसका दर्जा है उसे वो दीजिए खाली एक मैं कहूंगी माफी चाहूंगी किसी को अगर बुरा लगे कि आप पथर की मूर्तियों में ही उन्हें पूजेंगे लेकिन साक्षात अगर वो आपके सामने है तो मुझे लगता है आप उसके हक अधिकार देना होगा आज भी हमारे समाज में जो है वो बेटिया सुरक्षित नहीं है यह मुझे लगता है सबसे बड़ी हमारे लिए गंबीर जो है वो चुनूती बड़ी हुई है मैलका लांबा लोकमतnews.in के जो केंपेंग शुरू किया गया है इस्तरी मानुश के केंपेंग को समर्थन करती हूँ और मैं आप सभी से भी अपील करूँगी जितना हो सके महिलाओं के बारे में हमारी बेटियों के बारे में उनकी सुरक्षा उनके मान सम्मान हक अधिकार के लिए आप अगर आवाज उठाएंगे अपने व्यूज शेयर करें मेरा आप सभी से निवेदन है उमीद करती हूँ आठ मार्च 2018 आने वाला जो है हमारा अंतरास्ट्रिय महिला दिवस हम सब के लिए एक नया बदलाव एक नई जो है उमीद की किरन लेकर आएगा जहें